श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। माँ चंद्रभागा नदी के पवित्र तट में new ST stand DVP square के सामने कॉलेज रोड पंढरपुर महाराष्ट्र में गुरुजी के द्वारा श्री हरि विट्ठल शिव महापुराण कथा शुरू हो गई है। आज 25 नवंबर 2023 पहले दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। यह सात दिवसीय शिव महापुराण कथा है जो कि 25 दिसंबर से 31 दिसंबर 2023 में आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से दोपहर में एक बजे से चार बजे तक देखी जा सकती है। आज की कथा बहुत ही अधिक रोचक जानकारियों से भरपूर थी, जिसमें गुरुजी ने रोचक उपाय और पत्र पढ़े। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। और कल 26 नवंबर 2023 मार्गशीर्ष शुक्ल पूर्णिमा की विशेष तिथि है। ऐसे में गुरुजी के द्वारा पिछली कथाओं में बताए गए पूर्णिमा के एक सरल और आसान उपाय, विशेष मनोकामना पूर्ति, इच्छा पूर्ति उपाय की जानकारी आपको इसी वीडियो के अंत में प्राप्त होने वाली है। आज 25 दिसंबर श्री हरि विट्ठल पंढरपुर शिव महापुराण कथा में गुरुजी ने कुल 10 उपाय, पत्र, उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रस्ता आपको आज के छोटे से वीडियो से प्राप्त होने वाला है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। गुरुजी ने कथा के प्रारंभ में ही बताया कि दुनिया की ये एक ऐसी भूमि है जहाँ पे ये कथा हो रही है, हरि विट्ठल शिव महापुराण कथा हो रही है, जहाँ हरि और हर एक रूप में विराजमान है इस चंद्रभागा के नदी के तट पर। ये चंद्रभागा नदी का तट साधारण तट नहीं है। यहाँ स्वयं गंगा, यमुना और सरस्वती बुहारी लगाने आती हैं, झाड़ू लगाने आती हैं। चंद्रभागा के तट की विशेषता बताते हुए आगे कथा में गुरुजी ने और भी जानकारियाँ दी हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, जो एक बार हरि विट्ठल की परिक्रमा कर देता है वो बारतरी हो जाता है, हरि विट्ठल का हो जाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। स्वाति अनिल जी पत्र लेकर आई। मेरी शादी के 26 साल हो गए थे, एक बार भी मेरे यहाँ गर्भ नहीं ठहरा, संतान नहीं हुई। मेरी सहेली रोज आस्था चैनल पर कथा सुनती है। उसने मुझे भी कहा कथा सुनने को, तो मैंने मेरी सहेली से कहा, क्या कथा सुनने से संतान होती है? मैं अपनी सहेली पे हंसती और कहा, मैंने कितने जगह से झोली भरवाई, डॉक्टर को दिखाया, पर संतान नहीं हुई। गुरुजी आपकी कथा मेरे पति रोज मोबाइल पर सुनते थे और उन्होंने एक साथ कथा सुनने को कहा। मैं और मेरे पति दोनों आसन लगाकर शिव महापुराण कथा मैंने सुनना शुरू किया। साथ ही मैंने सफ़ेद आकड़ी की जड़ का प्रयोग किया। हम दोनों पति पत्नी जाकर सफ़ेद आकड़ी की जड़ को लेकर आए और त्र्यंबकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए कमर में मैंने वो जड़ बांधी। गुरुजी से कहा, लोगों को आपके लिए बुरा भला कहती थी, मूर्ख बनाने का कार्य करते हैं, तो मैं आपसे क्षमा मांगना चाहती हूँ, बहुत ही ज़्यादा क्षमा चाहती हूँ। बाबा की कृपा से मुझे 26 वर्ष के बाद संतान की प्राप्ति हुई है और गुरुजी आपकी वाणी नहीं, ये शिव महापुराण की शिव पुराण नहीं, स्वयं शिव की वाणी लगती है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। संत और सागर में एक बड़ा अंतर होता है। सागर प्रलय आने पर उछल जाता है, उफान पर आ जाता है, पर संत कैसी भी विकट परिस्थिति को कभी भी उफान पर नहीं आते हैं, वो हमेशा शांत रहते हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, हमने पहले भी कहा था कि पंढरपुर की जो हरी विट्ठल की पावन धरा है, इसमें जो शिव महापुराण कथा होगी उस कथा में आपको सफाई का विशेष ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि कहीं पर भी आपको गंदगी करनी है, आपको गंदगी नहीं करनी है, क्योंकि इस धरा में ना जाने कितने संत हैं जिन्होंने तपस्या की है, जिन्होंने हरी विट्ठल के दर्शन पाए होंगे। आप शौचालय का प्रयोग करें और सफाई का विशेष ध्यान रखें। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। सुचिता चौहान जी पत्र लेकर आई। कई बार एग्ज़ाम दिए पर कहीं से कोई रिजल्ट नहीं आ रहा था। फिर मैंने आपके सावन में शिवरात्रि में जो ऑनलाइन अभिषेक कराया था, मैंने टीवी के सामने बैठकर वैसा वैसा अभिषेक किया जैसा आप कराते गए और एक बेलपत्र उठा के अपने पास रख ली और बाबा से कामना करी कि मेरी नौकरी लग जाए, क्योंकि लोग हंसते थे कि अब तो शादी हो गई, कहाँ नौकरी लगेगी। पर पार्थिव शिवलिंग के पूजन का मतलब बताना चाहूँगी, एक ही एग्ज़ाम दिया और बिजली विभाग के सरकारी पद में मेरी नौकरी लग गई है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। पंढरपुर में अगर आपने किसी को चावल का एक दाना भी खिलाया है तो वो करोड़ गुना हो जाता है। तो आपसे जो बन सके इस शिव महापुराण कथा में भक्तों का मुंह जूठा जरूर कराइए। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। ज्योति पवन पारिक जी पत्र लेकर आए। मेरे पेट में एक गठान थी, डॉक्टर ने चेक करके बताया मुझे 22 एम एम की गठान है और डॉक्टर ने 4 महीने का कोर्स बता दिया और 4 महीने बाद फिर जांच कराई तो डॉक्टर ने 25 एम एम की गठान बता दी और ऑपरेशन की बोल दिया। इसके बाद एक बार टीवी में आपकी कथा सुनी और कथा रोज़ सुनना शुरू किया और उसी दिन आप गठान वाला प्रयोग बता रहे थे, वो मैंने सुना और मेरे पति ने शिवलिंग पर जल चढ़ाकर उसका आचमन करने को कहा। मैंने रोज़ जल चढ़ाना शुरू किया, साथ ही बेलपत्र चढ़ाना भी शुरू किया। जल का आचमन कर लेती और 2 महीने बाद डॉक्टर को बताया तो गठान नहीं थी। और बाबा की कृपा का क्या वर्णन करूं, मेरे परिवार में किसी के यहाँ कई वर्षों से संतान नहीं थी, पर उन्होंने सफ़ेद आंकड़े की जड़ का प्रयोग तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए किया और बाबा की कृपा से उनके घर में संतान ने जन्म लिया है। बाबा की कृपा का आभार व्यक्त करने के लिए कथा पंडाल में आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। पूर्णिमा के दिन चावल का एक आखा दाना और एक बेलपत्र आपको भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित करना है। अब हम आपको बता दें 26 दिसंबर कल है पूर्णिमा का दिन और इस दिन आप इस विशेष उपाय को कर सकते हैं। ये उपाय मनोकामना पूर्ति के लिए किया जाता है, साथ ही घर में धन संपदा के लिए भी इस उपाय को कर सकते हैं। या आप किसी भी प्रकार की आपकी मनोकामना है, चाहे एग्जाम को लिए, नौकरी प्राप्ति के लिए, व्यापार वृद्धि के लिए या कोई नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं उसके लिए, किसी भी प्रकार की मनोकामना के लिए आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पूर्णिमा के दिन सुबह के समय शिव मंदिर जाना है, वहाँ पर एक आखा दाना चावल का लेना है, मतलब साबुत चावल का दाना आपको शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए अर्पित कर देना है।
और इसके बाद चावल के दाने के ऊपर आपको एक बेलपत्र अर्पित करना है। बेलपत्र आपको इस प्रकार से अर्पित करना है कि बेलपत्र की डंडी आपकी ओर होना चाहिए। इस तरीके से उस बेलपत्र को अर्पित करना है। बेलपत्र को चावल के दाने के ऊपर रखते समय चंद्रमौली महादेव का स्मरण करते हुए, अपनी कामना करते हुए अर्पित करना है। एक बार फिर ध्यान से सुन लीजिए, आपको एक आखा दाना, साबुत दाना चावल का शिवलिंग के ऊपर अर्पित करना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलते हुए। इसके बाद आपको एक बेलपत्र लेना है जो कहीं से भी खंडित नहीं होनी चाहिए। बेलपत्र को अच्छे से देखिएगा, वो कहीं से भी कटी फटी ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और बेलपत्री का जो पीछे का डंठल होता है उस भाग को आपको तोड़ लेना है। इसके बाद उस बेलपत्र को आप इस उपाय के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। बस आपको उस बेलपत्र को चंद्रमौली महादेव का नाम लेते हुए, अपनी कामना करते हुए, आप जिस भी कामना को लेकर इस उपाय को कल करेंगे, बस आप अपनी कामना बोल दीजिए और वो बेलपत्र आप शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर दें। बस जो डंडी है बेलपत्र की वो अपनी ओर रखते हुए आपको अर्पित कर देना है। इसके बाद एक कलश जल धीमी धीमी धार से शिवलिंग के ऊपर आपको अर्पित कर देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं मंत्र का स्मरण कीजिएगा। और इसके बाद जो जलाधारी से जल नीचे की ओर गिर रहा है, आपको वो जल थोड़ा सा अपने जल कलश के अंदर झेल लेना है और उस जल को अपने नैनों में लगाना है और अपने घर में ले जाइए और अगली पूर्णिमा तक आपकी मनोकामना पूर्ण होती नजर आएगी। ये एक विशेष उपाय है जो कि सिर्फ और सिर्फ पूर्णिमा के दिन किया जाता है। मार्गशीर्ष माह की पूर्णिमा है, बहुत ही खास दिन है, विशेष दिन है। साथ ही कल दत्त जयंती भी है, तो इस उपाय को आप ज़रूर कीजिएगा। किसी भी प्रकार की मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को ज़रूर कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगली दसवीं जानकारी की ओर। गुरु जी की जो अगली कथा है, इस कथा के बाद ये कथा इकतीस दिसंबर को समाप्त हो जाएगी। अब जो अभी हरी विट्ठल शिव महापुराण कथा चल रही है, ये इकतीस दिसंबर को समाप्त हो जाएगी और नए वर्ष में गुरुजी की जो पहली कथा रहेगी वो भटिंडा पंजाब में रहेगी, जो कि चार जनवरी से दस जनवरी दो हज़ार चौबीस में रहने वाली है। और इसके बाद जो गुरुजी की अगली कथा है वो भी जनवरी के महीने में रहेगी, चौदह जनवरी से बीस जनवरी मुंबई में रहेगी। और जनवरी के महीने की जो तीसरी कथा है वो सत्ताईस जनवरी से दो फरवरी वनी यवतमाल महाराष्ट्र में रहने वाली है। और इसके बाद गुरुजी की फरवरी की जो अगली कथा है वो पाँच फरवरी से ग्यारह फरवरी जमशेदपुर झारखंड में रहने वाली है। आज के इन उपाय से संबंधित मन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर टाइप कीजिएगा।